हेलो स्टुडेंट्स कैसे वाब सब अच्छे अरे बाब बाब अच्छे तो और भी अच्छी बात है ना हाँ तो कितनी लोगों को साइन्टीस पसंद है या तो फ्यूचर में साइन्टीस बनना है ऐसे किसी कीच्छा है ऐसे है कोई कितने सारे लोग है अच्छी बात है तो साइन्टीस बनना मतलब सर एक दम एजी है इजी है नो वो काम इतना इजी नहीं है क्यों नहीं है ऐसे में कुछ शंसोजन करना पड़ता है कुछ नियम बनाने पड़ते है वो साबित भी करना पड़ता है ऐसे में कोई बननी जाता है साइन्टीस कि मैंने यह काम करके तो मैं साइन्टीस बन गे ऐसा होता है अरे नहीं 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 वो तो थोड़ा हाड है अब है ना हाड है कि सवराइजेक न्यूटन जो थे रुक्ष की छाओं में तुसे बैठे थे एपल का रुक्ष था तो क्या हुआ उपर से एपल गिरा तो उसने सोचा कि भी यह उपर से नीचे ही क्यों गिरा इधिर क्यों नीचे लगया उधर क्यों ने गया उपर क्यों ने गया नीचे ही क्यों आया कुछ तो रिजन है तो अब जाकर उसने उसके पीछे कई सारी बाते देखी तो उसने कई सारी चीजे से देखा कि हाँ वे सब चीजे उपर से नीचे ही आती है उसने कई बार देखा उपर से भारी चीजे डाली हलकी चीजे डाली और उसने साथ में यह भी देखा कि भी जो भारी चीज है वो जल्दी से नीचे आ जाती है और जो जो बहुत भारी नहीं है वो एक दम धीरे-धीरे से मिच आती है ना तो उसका रिजन क्या है तो उसने बाद में दीखा कि पृत्वी के अंदर एक ऐसी चुम्ब के शक्ती है जो हर चीज को क्या करती है अपनी और खीच लेती है उसको क्या कहते हैं हम भूत्वा कर्शन बर्ग होता है ना तो अपको बढ़ने में भी आता है तो देख उसको ऐसी बोल दियोगा कि ऐसा होता है उससे पहले किसी नहीं देखा था कि सब चीजे नीचे ही गिरती है लेकिन उनको एक को ही ऐसा इडिया है और फिर लोग तो पागल भी कहेंगे कि वैया उपर से नीचे ही गिरती उसमें कहा बड़ी बात है लेकिन बड़ी बात नहीं है उसका रिजन क्या है वो किसी को नहीं पता है वो तो है नीचे गिरती है बस तो वो उसके पीछे बड़ गए कि क्या ऐसा रिजन है कि जिसके बज़े से चीजे नीचे ही गिरती है तो वो बड़ी बात है ना ऐसे में बोलने से कुछ काम होता नहीं बोलने से क्या होगा तो ऐसे साइंटिस बन जाते मैं बोलता हूँ, मैं साइंटिस बनना चाहता हूँ तो मैं साइंटिस बन जाते नहीं बन पाऊँ इतनी पढ़ाय लिक्हाई करनी पड़ती है छोटी छोटे छोटे चोटे आभिश्कार करने पड़ते हैं तो अब जहकर कुछ काम हो सकता है ऐसे में कुछ काम हो सकता नहीं तो है न आप लोग जो बनना चाहते हैं उसको बेसे बेस्ट अप लग कहते हैं है ना ऐसे इस्टूडेंट में से ही बनते हैं सब कुछ नहीं है चोटे-चोटे साइंटिस भी होते है तो आज हम ऐसे ही साइंटिस्ट यानी विज्ञानिक की बात करने वाले हैं मैडम क्यूरी क्या शंश्वदन किया होगा वो तो हम देखेंगे तब पता चलेगा है है ना ऐसे वह कहीं सारे साइंटिस है चिनोंने कुछ न कुछ न कुछ शंश्वद्धित करके रखा है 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 ना तो यह जो हम तो हम जो आज बात करने चाह रहे है उसका नाम है मैडम क्यूरी क्या शंश्वदन किया होगा वो तो चैप्टर देखेंगे तब पता चलेगा आप लोगों पढ़ लिए एडवेंस में और यह वाँ जितने लोगों कोई ऐसे इच्छा होगी कि साइंटिस्ट के बारे मुझे पढ़ना बहुत पसंद है तो लोग तो देखी लेंगे ना च मैडम क्यूली इन लोगों के जीवन में कितनी बड़ी मुश्किले आते हैं कहीं कहीं साइंटिस्ट ऐसे भी हैं चीनाओने शंशोधन करते करते अपनी चान में गवा दिया कहीं साइंटिस ऐसे कि कितने सालों तक करते रही काम लेकिन उसका काम खतम ही नहीं हुआ और फिर दूसरे साइंटिस्ट ने उनका जो आधा काम है वो कम्प्लीट करके वो शंशोधन कर दिखाया ह le wilde कि पिरए आज मेयं कई होता है कि तुश पीछे पड़े रहना पड़ता है ऐसे आज में बैट गया तो लुग यह सब काम हो गया ऐसा नहीं होता है कुछ भी तो उसके पीछे कितना सारा टाइम जाता है वो भी फिक्स नहीं होता है ऐसा नहीं होता है ए मैं आज बैठ गया यह तो कल तो नहीं होता है यह भी बता दिया ऐसा होता है कुछ नहीं होता है ऐसा आसान नहीं है इतने जल्दी में तो मारा ओंबर भी नहीं होता है तो शंचोजर काहा होगा है ना तो ये सब बाते थोड़ी हाड़ बर पाले है और उसमें चोटी से चोटी बात आपको ध्यान में रखने पड़ती है एक चोटी सी गलती के बज़े से आपका पूरी का प्रियोग फैल हो सकता है और फीर से नया करना पड़ते हैं तो आपको दिमाग को एक तब ठंडा भी रखना पड़ता है पुरा फैल होगे तो जह अब मुझे नहीं करना है जाने दो ऐसा करका बैठ जाओगे तो नहीं चलेगा लेकिन क्यूं फैल हुआ कैसे फैल हुआ यह गलती थी यह सब महां पर लिखते जाना पड़ता है और जब नेक्स तेम फिर से करो तब पूरा ध्यान रखना पड़ता है तब जाकर काम हो सकता है ऐसे माइं काम ये मेरा मुझा प्रयोगट केल हो गया तो काम ऊपर कूछ नहीं हो गोगा तो उसके पीछे पड़े रहना पड़ता है तब जाकर काम बनता है कि इसे बैठे रेने से कुछ नहीं हो सकता तो कुछ फाइदा नए दोड़ते रेना काम करते रेना तो फाइदा है तो इन लोगों के जीवन में भी कितनी सारी तकलिप है कितनी मुश्किले कितनी अर्चन ये सब आते ही हैं लेकिन वो छोड़ देते कि चलो भई यह हमने काम छोड़ दिया कि यह हमने काम छोड़ दिया हमसे नहीं वो पाएगा नहीं वो लड़ते है आखरी दम तक लड़ते है और कुछ साबित करके दिखाते है कि यह देखो यह मेरा काम है तो आप देखते हैं मैडम क्यूरी मैडम क्यूरी चैप्टर नमबर 12 है ना मस्ता चैप्टर ना कटनाईया उन लोगों का मार्ग कभी नहीं रोकती कि जीने लगन और तनमेत स्वयम को किसी उपदिश्य के प्रति समर्पित कर देते हैं कटनाईया उन लोगों का मार्ग कभी नहीं रोकती कटनाईया आती नहीं है क्योंकि उसको पता है कि यह तो मेरी सुनने वाला है नहीं यह तो रुपने वाला है नहीं इसने तो जो धान ले वो स्वयम करने वाला ही है तो उब्देश्य ये गोल लक्ष आपके सामने होना चाहिए कि मुझे ये काम करना है इसके लिए पूरा समर्पित हो जाना पड़ता है और कभे-कभी हो काम नहीं भी होता है तो भी क्या हुआ फिर भी आप काम करते रहोंगे धब जाकराब का काम हो पाएगा तो यहां पर वही बात आपे बता रहे हैं कि वहीं कटना यहां उन लोगों का मार्ग कभी नहीं रोकती जो लगन और तैनमे से स्वेम को किसी उब्देश्य के प्रति समध्पित कर देते हैं जीवन में सदा गतिशिल बने रगना ही जीवन का उदेश्य होना चाहिए बिना लक्ष का जीवन बिना पत्वार की नाव के समान होता है देखो बिना लक्ष का जीवन जीवन में यदि कोई गोल नहीं है तो क्या है बिना पत्वार की नाव जैसा को है विश्व में कहीए इसे ही महान व्यक्ति हुए है जिनोंने समाज को लाव पोचाने के लिए अपना जीवन पूर्ण रूप से समर्पित कर दिया समाज में ऐसे कही ही सारे लोग है जीनोंने अपना पूरा जीवन ही समर्पित कर दिया है किसके लिए समाज देश के लिए आईए एक ऐसे ही व्यक्ति से प्रेणा ले ऐसे ही एक व्यक्ति है जिससे हम प्रेणा प्राप्त होती है कि जीवन में हमें क्या प्राप्त करना है कैसे प्राप्त करना है क्या हम कर सकते है क्या हम नहीं कर सकते है वो हमें पता ही होता है हम क्या काम कर सकते हैं हमें पता ही होता है अच्छी तरह से पता होता है मैं तो यह बोलना चाहता हूँ कि आपको अच्छी तरह से पता होता है कि हमें क्या करना है तो यहां पे पे अमने देखा कि विश्व में कहीं ऐसे महान व्यक्ति है जिनों ने समाज को लाभ पहुचाने के लिए अपना जिवान पूर्ण रूप से समर्पित कर दिया तो यह ऐसे ही व्यक्तित्व से हमें प्रेणा मिलेंगी ऐसे हैं व्यक्तित्व है देखते हम इतिहांस ऐसे महान लोगों से भरा हुआ है जिनोंने अपनी बारे में सदिव का है मैं यहां कर दिखाऊंगा कि मैं यहां कर दिखाऊंगी एसे ही एक महान विग्णानिक थी माडम क्यूरी मैं यह कर दिखाँ यह वासला जहना वो सबसे बड़ी बात है ज्यादा तर लोग यही कहते हैं कि मैं यह नहीं कर बाँ तो कैसे होगा क्योंकि उसने पहले से ही फिक्स कर दिया कि यह नहीं होगा जब आपने पहले से ही तेही कर दिया है तो कैसे हो सकता है होगा ही नहीं ना तो जो देखो मैं यह कर दिखाँगा एस सी ही एक महान विग्णानिक थी माडम क्यूरी उनका जन्म साथ नवंबर 1867 को हुआ या लखना यह लेटे उनके पीता का नाम स्लोदोस्का था थोड़ा पड़ा नाम है लेकिन याग रखना है वे पॉलेंड में रहते थे कहां रहते थे पॉलेंड में वे विग्णानिक थे तथा कॉलेज में विग्णान के प्रोफेसर थे पॉलेंड में रहते थे और वे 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 विग्णानिक थे और एक बात थी कि वे विग्णान के प्रोफेसर भी थे मेडम क्यूरी के बच्पन का नाम मेरिया था मेरिया उसका बच्पन का नाम क्या था मेरिया तो यह बात यहां पर याद रखनी पॉलेंड मेरिया थे थे उनके पिता विज्ञानिक थे, स्वलो दोसका उसका नम था और वे विज्ञान के प्रोफेसर थे मेरिया ने वार्षा में शिक्षा प्राप्त की थी वार्षा में उसको पिता जी उसको शिक्षा प्राप्त की वे पिता की तरव विज्ञानिक बनना चाहती थी देखो उसके पिता जी की तरब वो भी विज्ञानिक बनना चाहते है वार्षा में पड़ाई समक्त कर आगे की पड़ाई के लिए वे पैरिस चली गए उसके बाद वहां की पड़ाई खतम की और वहां से गई सीजी पैरिस अब तक की पड़े उसने पॉल एंड में लिए और वहां से अब कहां गई है पैरिस पैरिस में उन्होंने अपने खर्च के पैसे जुटाने के लिए पड़ने के साथ साथ विश्व इद्याले में पढ़ाना भी शुरू कर दिया देखो मस्क लेने ये कि पैरिस में उन्होंने अपने खर्चे के लिए पैसे प्राप्ट करने के लिए क्या गिया विश्व इद्याले में यानि कि यूनिवर्सिटी में पढ़ाना भी स्टार्ट कर दिया कोलेज में लेक्चरर के रूप में चाते होगी तो देखो उसके पिता जी ये प्रोफेसर ये साइंटिस है कोई उसे कुछ पैसों के मना करने वाला है नहीं फीर भी उसने क्या सोचा कि मैं अपने खर्चे का पैसा खुद ही लोगी अपने पैसे से ही सारा खर्चा कर दिया तो उन्होंने पढ़ाना भी स्टार्ट कर दिया वहीं उनकी मुलाकात प्रोफेसर पीर क्योरी से होई वहां पे उसकी मुलाकात उसके साथ में पढ़ाने वाले थे प्रोफेसर पीर क्योरी स से पीरे क्यूरी वेग्यानिक कार्य के ब्रत्री पूर्णता समर्पित वेग्यानिक थे पीरे क्यूरी भी ऐसे ही वेग्यानिक थे जो पूर्ण रूप से समर्पित थे पीरे क्यूरी से विवाके पशाद मेरिया माडम क्यूरी की नाम से प्रसीत हुई और उसी P.E. Curie के साथ मैडम ये जो मैरिया थे उसने उसके साथ शादी की और उसका नाम हो गया मैडम क्यूरी समझ गहें और उसी नाम से वे प्रसिद्ध हुई कौन से क्यूरे मैडम क्यूरी पीरे क्यूरे उसके हश्बन का नाम है पती पत्नी दोनों के रूची विग्णान में थी इसलिए वे दोनों नहीं नहीं प्रियोग करते रहे थे वह ऐसे पदर की खोज करना चाहते जो अंधेरे में भी अपनी किर्णे विखेरता आपको दीखो पती और पत्नी दोनों अभी तो दोनों साइन्टिस्त हैं तो दोनों को इसी बात की शोध थी उसको ऐसी एक चीज का शंशोधन करना था कि जो अंधेरे में भी चमकती हो अंधेरे में भी वो अपना प्रकाश फैला दे रहा असान नहीं हो है इस सब काम अभी देखेंगे क्या-क्या होता है उसके उपर अभी आगे देखो भूल जाओ मैडम क्यूरी को बड़े-बड़े विग्याने को ने सला दे बड़े-बड़े तो होते हैं सला देने वाले उन लोगों ने सला दे कि भूल जाओ कि ऐसे होगा ही नहीं कुछ मिलेगा भी नहीं आप लोग बोल जाओ अनुसार उनकी अनुसार रेडियम जेसा तत्व हो ही नहीं सकता था लेकिन मेडम क्यूरे ने उनसे का मुझे खुद पर भरोसा है रेडियम होता है न जो रात को भी चमकता है अंधेरे में आप रोड पे वगेरे पे देखो तो रोड पे वो पट्टी खीची होई वती है वो कैसे चमकती है क्योंकि वो रेडियम है तो दूसरी जो वेग्या नहीं थे वो मानते थे कैसे कुछ इस होंगी नहीं आप भूल जाओ उसे तब जागर मैडम क्यूरी क्या कहती थी कि मुझे खुद पर भरोसा है अपने आप पर भरोसा होना वो सबसे बड़ी बात है दूसरी लोग तो बोलेंगी ना वो तो बोलेंगे बचाने उनको क्या है उसको लगागा कि इतनी सारे महनत करते उससे बहतर है कि महनत ना करे किसी को तो पसंद भी नहीं होता है कि वह उमारा नेम पीछे लेजएगे इन लोगों करना माले हो जाएगा यसा सब होता है यह बाई है न? तो सब उसके सला दे रहती कि भूल जाओ एसा मिल सकता है वह बात ही भूल जाओ मैडम क्यूरी ने का कि मुझे खुद पर भरोसा है और वो दोनों अपने काम में लब गई अपनी काम पर भरोसा होना वह बड़ी बात है बैस्ट इसलिए तो मैं बोलता हूँ न? कि हमें खुद को ही नहीं पता होता है यह काम कर सकते है या नहीं कर सकते है पहले से हम बोल देते कि नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, तो कैसे होगा? दोनों का परिष्टरम रंग लाया और उन्हों ने दो विशिच पदाज खोज निकाले, जिनने से एक का नाम उन्हों ने पॉलॉनियम रखा था, दुसरी एक का रेडियम उन्होंने दो ऐसे चीज खोज निकाले, अब उन दोनों को मिक्स अप करके यह सब बना सकते, इस खोज के कारण उन्हें संसार का सबसे बड़ा पुरुसकार, नॉबल पुरुसकार मिला, देख, परिश्रम है, मैनत है, हाड़ वर्क है, तो उससे उसका रिजर्ट में बिल ग क्या बिला, कि पॉलेनियम रखा, दूसरी का नाम रेडियम, इस खोज के कारण, उन्हें संसार का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा जो पुरुसकार, यानि कि एवोड है, नॉबल पारितोश्य, नॉबल पुरुसकार, नॉबल एवोड बुल गया है, उसको देख नॉबल पारितोश्य मिलना, वो सबसे बड़ी बात है, नॉबल मिलने के बाद, न सिर्फ उनकी आर्थिक सिति में सुधर आया, बलकि, बल्कि कापी लोग प्रियता भी मिलने वे अभी नॉवन मिल गैले तो लोग प्रियता मिलें और नीज़ में अगा हो लोग को उसको पैचाने लगेगा कि लिज़ाकनो प्रतरिक कैसे और अओन गया पो विज्ञानिक मतलब विज्ञान से समझ रखने वाला प्रोफेसर मतलब जो कोलेज में पढ़ाते हैं, प्रियोग मतलब जांच, परिक्षांड, प्रियोग करते हैं ना विज्ञानिक, वो बात है यहां पर, अभी यह देखो, लोग प्रियता पे मिली, मैडम क्यूरी तथा उनके पत्ति पियरे क्यूरी अपनी खोच के दोरान कई कठनाईयो का सामना किया, पर सफलता पाने के बाद कापी दन और सन्मान प्राप्त हो, कितनी कठनाईया दिया, यह सब केमिकल के साथ काम करना पड़ता है, तो वो काम इतना असान नहीं है, जितना मानते हैं, दो केमिकल को मिलाना पड़ता है, उससे कई गलत भी हो सकता है, कुछ उसमें से विकीर्ण भी निकलते हैं जो अपने मरिशरी को नुक्षान पहुचाने वाले होते हैं कुछ ऐसे तुमें भी निकलती हैं जो आग को नुक्षान करते हैं तो इसे कहीं सारी परिस्तिती आती हैं तो कथी नहीं का सामना तो करना पड़ेगा न। कटना योका सामना कि ये बिना तो कुद्प्राप्त होने वाला है नहीं है कुद्प्राप्त नहीं होता है मुश्किली तो आयेगी बिना मुश्किली का काम वो ही नहीं सकता कापी धन और सन्मान रट लोग पैसे भी मिले सन्मान भी मिला वो जो लोग बोल रहे थे कि भूल जाओ वही लियोग उसे सन्मान देने लगे वा तो दोनों ने ये काम भी कर दिखाया जो कापी मुश्किल था लेकिन आपने कर दिखाया प्रसीद्धी के कुछ है अंधेरे पहल भी होते है रेडियो सक्री पदार से मुक्त हुए खीलों को दिख्षन होती है मैंने बताया ना कि ये जो रेडियम से निकलने वाली दिख्षन होती है इन में जीवत जीवित कोशेकाओ के नश्ट होने का खत्रा रहता है कई बार शरीर पर घाव बन जाते हैं देखो इस शरीर में खत्रा होता है घाव भी बन जाते हैं कैसे गीरते और कैसे लग जाता है ऐसे तिक्षन होते है इसके विख्षन होते हैं कई बार शरीर पर घाव हो जाते हैं अधीक समय रेडियो सक्क्रिय लिखो भी क्या होता है अधीक समय रेडियो सक्क्रिय पदार्थ के बीच रहने से मेरिया को रक्त अल्पता और ठकान का अनुबव होने लगा और पीरिया को भयाव अंदर के दोरे पढ़ने लगा दीखो मैरिया को भी प्राब्लम होने लगा मैरिया याने मैडम क्यूरी रतल पता और अशक्ति जैसा ठकान यह सब होने लगा और यह जो यह लोग साइंटिस्ट लोग संशोजन करते हैं तब खाना पीना यह सब कभी खाते हैं कभी नहीं खाते हैं सोना वो भी टाइम पे नहीं होता हैं राद राद तक कामी करते रहते हैं उसको नीदी नहीं आते हैं और पीरी क्यूरी को तो भयावत दर्द की दोरे पढ़ने लगा पीरी क्यूरी की हैल्थ तो बिल्कुल खड़ाब होने लगे इन विकीलन जनिन विमारियों की चरम तक मोथने के पहले एक दुरगटना में पीरी का नीदन हो गया कैसी दुरगटना हुई कि पीरी क्यूरी का क्या हो गया नीदन हो गया है कि शन्षोदन करते करते हुआ है इस की मोथ के दुख को भूलाने के लिए अपना सारा सवी विगनान के खोज में बिताने लगी अभी उसके पती की मृत्य हो गए तो उसके पर भी चेंता के बाद चाह फ्लें लेकिन उसको भुलाने के लिए वो सारे दिर लेबरेटरी में कुछना को शंशोदन, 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 चालू ही रखा, चालू ही रखा, फिर क्या वाँ पेरिश के विश्वध्यालई में उन्हें अपने पतिकिस्तान पर प्रोफेसर के नौकरी मिल गई, उनके रसाइन विज्ञान के अन्य खोज पर उन्हें फिर से नौबल पूरस कर विला, ये मैडम क्यूरी एक ऐसे साइंटिस है जिने टू टाइम नौबल पारितोशिक मिला, इस प्रदेवेशाली महिला ने दो बार नौबल पूरस कर प्राप्त किये, कितने टू टाइम, वन टाइम पर मिलना मुश्किल है, ऐसे में उसने कितने दो बार नौबल पारितोशिक प्राप्त किये, रसाइन विज्ञान के अन्य खोज किये, उसके लिए, तो ऐसे में कितना फाइदा हो गया, कई विज्ञानिक उसे बोल रहे थे कि ये नहीं हो सकता, आप कुछ भी नहीं कर सकते, ये शंचोधन ही नहीं है, आप भूर जाओ, लेकिन तब जाकर मैडम क्यूरी ने क्या कहा था, कि मुझे खुद पर भरोसा है, और वो खुद का भरोसा उसने साबित करके भी खानी है, टू टाइम नॉमेल, वन टाइम में मुश्किल है, ऐसा में टू टाइम, कि इतनी बड़ी बात है, तो ये सब 32 में से सीखने लायक है, कि यदि अपने कान के प्रतिलगन हो, तो मनुश्य के लिए कुछ भी अंसंभू नहीं है, आपको अपने खुद पर भरोसा और अपने काम के प्रतिलगन होनी चाहिए, मैडम क्योरे के जीवन से हमें मुल्यवान शिक्षा प्रती है, मैडम क्योरे ने अपने जीवन की कटिन समय की बारे में लिखा है, दीखो उसने लिखा है कश्ट प्रद माने कि दुख्या पीड़ा देने वाला पुराने गोदा में हमने अपने जीवन की सर्वतमवश कार्य को समिर्पित करते वे बिताई यानि कि जो खराब समय था दुख था उसको हमने अच्छे से अच्छे कार्य में परिवर्तित कर दिया कभी कभी मुझे अपनी लंबय जितनी बड़ी लोहे की चड़ से उबलती वे पदात को मिलाने में पूरा पूरा दिन व्यतित करना पड़ता अपनी आहिट के बरबर के ये जो लंबय जितनी बड़ी लोहे की चड़ी होती है रासायन में तो वही होता है इसको मिलाकर उसको निकालकर ये सभी उसमें होता है मैं शाम तक ठकान से तूट जायती थी इनकी विपरीद काम तब बहुत सुक्ष्म और गंबी हो जाता जब रेडियम के क्रिष्टिल लिकर पर ध्यान केंद्रित करना पड़ता था ये जो काम होता है उसकी उपर नजर रखनी पड़ती है चरा से भी हिल्चिल हो गए तो पूरा प्रियोग फैल मैं तब बहुत ख्यूब्द यानि कि व्यापूल विचलिद और बेचेन हो जाती थी जब इतनी महिनत से प्राप्त की उत्पाद को दुशित दुए और दुश से बचाना नहीं पाती थी इसके बावजुद में शोद के उस अबाधित और शंत महल में मिले हर्ष को भी अभिव्यक्ति नहीं कर पाऊ देखो कि कभी कभी तो क्या आता है कि शंशोदित जो चीज है वो तुवे के वज़े से खराब हो जाती थी तब जाकर वो बेचेन से हो जाती थी कि मैं इतना नहीं कर पा रही हूँ लेकिन जब सफलता प्राप्त हो जाती थी तब जो आनन्द मिलता था वो अभियव्यक्त लिखना भी मुश्कील है वो लिख नहीं सकते हुद हमारे जिवत भी ऐसे होते कि कुछ फtså ऐसे होते जो हम लिख भी नहीं सकते इसुर्फ वो अनुभो कर सकते वहां होना हĩ बड़ी बात है आप कभी कि लेक्चर में आज बहुत मज़ा है बहुत मज़ा है लेकिन घर जाकर आप बहुत मज़े को कुछ कह नहीं सकते सिर्फ इतना रख सकते कि बहुत मज़ा है न तु ऐसे ही वो कह रहे कि जू अभी व्यक्ति में करने पाओ परिष्णम एक ऐसी साधना है जिसके द्वारा मनुश्य महान से महान करे कर सकता है 4 जुलाई 1934 को अतिशी रेडियेशन के प्रभाव के कारणू का दिहान हो है उसके अस्बन के विम्रुतिय ऐसे हुई और उसकी विम्रुतिय ऐसे हुए 1934, 4 जुलाई तो जो लोग कह रहे थे कि यह नहीं हो सकता लेकिन यहां पर पूरे चेप्टर में उसने क्या किया अपना गां कर दिखाया बुलने वाले दो अजारों लोग मिलेंगे कि यह नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा लेकिन आपको अपने काम पे भरोसा है यहां मेडम क्यूरी ने काय कहा था कि मुझे खुद पर भरोसा है अच्छी बात है सबसे बड़ी बात हो है कि खुद पर भरोसा होना तिक्ष्ण नदर देज कष्ण पर दुख्या पेड़ा देने वाला शुद व्याकुल विचलित बेचे अबाधित यानि बिना किसी बाधा के अब अबाधित काम करते रहो बस वह बड़ी बात है कठिन परिस्ट्रित के और वी तो उसका सामना कैसे करे क्या करें ओक्द बैट माझ जांगे और नहीं होगा बैट गए तो काम ख़तरू हाथ हाँ तो अभी तो हमैं इसमें इस में से सीखना है कि अभी हमारा जो काम है वो हमें ठीक से करना है फैरबू को, टेक्समुक कावर को हमबर को पढ़ने लिखने जो सारी बात है उनमें हमें ध्यान देना है वो ही हमें सीखना है तब जाकर आप आगे अच्छी तर से पढ़ सको और अच्छी तर से आप जो चाहते हैं वो बन सबुके यही आपके पास ताइम है आप खुद को जानो खुद को पैचानो पहले तो पहले सबसे बड़ी बात है कि जो काम करो वो ठीक से कर बस फैरबुक है ठीक से रफ वर्क है दो विद्यान तो ऐसे आप आदत पढ़ जाएगे आपको कि हर काम ठीक से करना है बस और तब जाकर आप अपने गोल तक पहुँच सकोगे तब आप गोल पे अपना लक्षान रख सकोगे तो होगा तो आप भी साइंटिस बन सकते हैं आप भी अच्छे से अच्छे अच्छे एंजिनियर बन सकते हैं अच्छे से अच्छे डॉक्र बन सकते हैं अच्छे से टीचर बन सकते हैं आपको जू बनना यह बन सकते हैं लेकिन पहले ठीक से काम करोगे नहीं, तो नहीं, काम तो करना ही पड़े, तो ये बात हमें इसमें से सीखने हैं, कि हमें काम ठीक से करना है और खुद उपर भरोसा रखना है, है ना, रखेंगे भरोसा, डार, तो देखते हैं अब question answer, बोलने की बारी, मैडम क्यूरी का जन्मा, कब और कहां हुआ था, तो मैडम क्यूरी का जन्मा, 7 नवेंबर 1867 को पोलने में हुआ था, उनके पिता का क्या नाम था, और वे क्या काम करते थे, उनकी पिता का नाम स्वव, लो, दोस्का था, वे एक विज्ञानिक थे, तथा विज्ञान की प्रोफेसर थे, मैडम क्यूरी को विज्ञानिक बनने की प्रेणा किसे मिल? तो मैडम क्यूरी को विज्ञानिक बनने की प्रेणा अपने पिता से मिल? पैरिस में उनकी मुलाकाद किस से हुई? पैरिस में उनकी मुलाकाद प्रोफेसर पियरे क्यूरी से हुई? विज्ञान के प्रती पुर्णतम समर्पित विज्ञाने थे, उनसे विवाकर करने के प्रशाद मैरिया मैडम क्यूरी के नाम से प्रसिद हुई तो यह यहाँ पर हमारे हो गई बोलने की बारे देख लो आप एक बार तो लिखने की बारे देखते हैं किस खोज पर पती पत्नी को नोबिल पूरसकर मिला दो विशेश पदात पोलेनियम और रेडियम की खोज के कारणपती और पत्नी को संसर का सबसे बड़ा पूरसकर नोबिल पूरसकर मिला रेडि मूद मैंने बताया न रोल पे हो थी लाइट अंधेरे बिवियो चमकते है पीरे क्यूरी की मृत्य कैसे हुई पीरे क्यूरी की मृत्य एक दुर्गटना में हुई थी अपने दुखो को भूलाने के लिए मैडम क्यूरी ने क्या किया तो पती की मौत के दुख को भूलाने के लिए मैडम क्यूरी अपना सारा समय विज्ञान की खोज में बिताने लगी तथा पैरिश के विश्वी ज्याले में उन्होंने प्रोफेसर की नौकरी कर लिए अपने दुख को भूलाने के लिए मैडम क्योरी के जीवन से अमें क्या सिख मिलती है तो मैडम क्योरी के जीवन से अमें शिक्षा मिलती है कि परिस्रम का कोई विकल्प नहीं है यह एक ऐसी साधना है जिसके द्वारा मनुष्य महान से महान कार्य कर सकता है परिश्रम का कोई सफलता देनेवाला है नहीं ऐसे होगा नहीं काम करना पड़ा है मैंनत करने पड़ेगे देखो सही तथा गलत सही तथा गलत question number five madam quri का जन्म पैरिस में हुआ था नहीं नहीं गलत का में गलत बात है madam quri के पिता वज्यानिक थे right madam quri को दो बार नवे पुरस कर मिला वो भी बात सही है पत्मी पत्मी की रूची इतिहास पढ़ने में थी नहीं है दला madam quri का जन्म नैंटेन थर्टी फोर को हुआ था नहीं कब हुआ था नैंटेन थर्टी फोर में तो उसकी भृत्य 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 आँ तो अब देखते हैं भाषा संसार निमन लिखीत उपसर्वों से तीन तीन शब्द बनाने हैं उपसर्व आपको दिया है वी है अभी अनू पारी और सम वी अभी अनू पारी और सम तो इनसे में कितने तीन शब्द बनाने है कि जिसमें ये उफसर लगे हुए हो तो दिखते हैं हम उफसर मतलब आगे लगते हैं अन्नू पहले वी से है विशेश, विचार, विगनान, विदेश होगे हैं? विशेश, विचार और विगनान अब है अभी, अभी योग, अभियान, अभी व्यक्ति अनू है अनुभाग, अनुमान, अनुचर, अनुपम परी से है परिणाम, परिवेश, परिकल्पनाम समझ है संसार, संकल्प और संगति अब है कारक मिलन, देखते हैं, सही मिलन के जिए विभपी चीन से और कारक तो देखते हैं, तो छड़ से, ये दिया हुए आपे, छड़ से, तो कौन्चा उसमें लगे गाया करण कारक, अपने करता कारक, ये मेरे साथ आप लिख रहे हुँ ना, तो आपका जल्दी से कान समाक्त हो जाए मेरी याने तो करता कारक, वारस सामे अधी करण कारक, पदार्थ की सबंध कारक, दुख को कर्म कारक, मनुष्य के लिए संप्रदान कारक मिल गया सब, ये वेले लिख लिए आपने, वी अनू सम अभी और परिंग, दोनों लिख लिए विलोम शब्द लिखने अवियमें जन्म तो मरण, सन्मान, अपमान, लायक, नालायक, बच्पन, धापा, परिस्त्रम, आलश्य, जीवित तो मृत, समाप्त तो शुवार, कठिनाई तो सरलता, दुख तो सुख तो देखते हैं, अंग्रेजी शब्दों के इंदी पर यह लिए कि अस्त है रसाइन विज्यान, गूतिक विज्यान, जीविज्यान, कला, अंक गने, पुगूल, नागरिक्षास्त्र और इतियास केमिस्ट्री तो रसाइन विज्यान, फिजिक्स, पौतिक विज्यान, बायोलोजी तो जीविज्यान, आर्ट, अंक गला, अर्थिमेटिक, अंक कने, जीओग्राफी, नुगूल, सिविस, नागरिक्षास्त्र, इस्ट्री तो इतियास अब पुरुषवाचक सर्वनाम तथा उसके भेद यहां पर दिया है, वो भी हम देख लेते हैं, कि मेरियाने सोचा कि मैं पिता की तरव विज्यानिक बनूगी, पैरिस में उन्हों ने, ये सब क्या है सर्वनाम, लेकिन वो सब पुरुषवाचक सर्वनाम है अपने खर्च के पैसे जुटाने के लिए पढ़ने के साथ साथ विशोविद्याले में पढ़ाना पीशरू किया, वही उनकी मुलाकात प्रफेस्टर पीरे क्यूरे से विवाग के पश्चागवे मेडम क्यूरे के नाम से प्रसीद हुई मैं मतलब उत्तम पुरुषवाचक उनकी मतलब अन्य पुरुषवाचक उन होने मतलब अन्य पुरुषवाचक वे मतलब अन्य पुरुषवाचक तो यह यहां पर बात हो गए कि निम्ला लेखे पड़ी और समझे उत्तम पुरुष हुआ सकते सर्वनाम तो यह सर्वनाम के बागती मैं उनकी उन्होंने और वे यह सर्वनाम भी अपने देख लिए तो यहां पर यह जो मारा लेक्चर है वो समागत होता है मैडम क्यूरी का पुरा चेप्राम ने देख लिया अब आपको ऐसे ही एक महान विध्यानिक के बारे में पढ़ना है और उसके बारे में उसका फोटो फेर बुप में लगाना है उसकी शोध क्या है उसके बारे में डीटेल में लिखना है कि मैसे पैठी को कौई पी विध्यानिक के पुब ले सकती है लेकिन निकलना है इह वो दीखना खास व क्योस्री के बारे में नहें होमें पढ़ने उनके նीवा कोई ब्लिख के बारे में लिख दो एक पीज लिक होगे तो चलिए एक पेज उसका फो टो भी आजा भारत में कितने सारे विजयनिक हो गया है है तो आप उसमें भी देख सकते हो g bets संच कर के देख सकते हो आपके पास कोई й भूक पढ़ी है तो उसमें भी है तो देख सकते हो डोक्टर विक्रम सारावाय, डोक्टर एपी जब्दुलकलान, ओमी बाबा, भारत की कहीं सारे, जग दिश्चंद्र बोज, विग्यानिक हुए है, तो उनको उनके बारे में भ्याम लिख सकते हो, उसके फोटो चिपका सकते हो, हाँ, ओके, तो ये आपका वर्क है, क्या कर दो तो भी चलेगा, बाद में तो भी चलेगा, बाद में तो भी चलेगा, ओके, थेंक यू और बुन बार,